Hello friends, welcome back to my channel. तो काफ़ी दिनों के बाद वीडियो आ रही है और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वैकेंसी की, जो कि आई है एसबीआई की तरफ से। SBI Clerk की वैकेंसी आउट हो चुकी है, नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। तो जितने भी बैंकिंग एग्ज़ाम के कैंडिडेट हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छी खुशखबरी है। हालांकि ये आना ही था, लेकिन कोविड की वजह से थोड़ा बहुत लेट हुआ। अब फाइनली इसका नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हो गया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग इस वैकेंसी से रिलेटेड सभी डिटेल्स के बारे में जानने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो दोस्तों अगर हम लोग बात करें इसमें, तो देखिए इसका जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है ये है आपका जूनियर एसोसिएट, या ये कहें कि SBI Clerk की वैकेंसी है। अब ये जो आपका फॉर्म भरा जाएगा वो 27 अप्रैल से लेकर 17 मई तक भरा जाएगा, यानी कि आज ही से इसका फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। पूरा पूरा 20 दिन का आपको समय मिला है इसका फॉर्म भरने के लिए। अब बात करें कि इसका जो प्री एग्ज़ाम होगा वो आप यहाँ से देख सकते हैं कि इसका प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम जो होने वाला है वो जून 2021 में टेंटेटिव दिया हुआ है। स्पेसिफिक डेट अभी नहीं दी है, सिर्फ जून का मंथ यहाँ पर डला हुआ है। अब और इसके जो मेंस का एग्ज़ाम है वो टेंटेटिव डेट दी गई है 31 जुलाई को। तो इनमें इसका प्री और मेंस का एग्ज़ाम होना है, क्योंकि इसमें सिर्फ प्री और मेंस का ही एग्ज़ाम होता है। इसके बाद डायरेक्ट आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद आपको यहाँ ज्वाइनिंग दी, दे दी जाती है। अब बात करें कि इसमें वैकेंसी कितनी है, तो देखिए वैकेंसी यहाँ स्टेट वाइज दी हुई है, हर स्टेट में यहाँ वैकेंसी है। हाँ, ये हो सकता है कि कुछ स्टेटों में वैकेंसी नहीं अगर दिखा रही है तो उसके लिए घबराने की बात नहीं है, आपको आप किसी दूसरे स्टेट से भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हाँ, दूसरे किसी स्टेट से तभी अप्लाई करिएगा जब आपको उस स्टेट की लैंग्वेज आनी चाहिए। यानी कि सीधा सीधा अगर ये कहें कि आप उसी स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं जिस स्टेट की जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको आती है। मान लीजिए कि अगर आप मध्य प्रदेश से हैं तो आप उत्तर प्रदेश से अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी हिंदी बोली जाती है, मध्य प्रदेश में भी। लेकिन अगर आप भर देंगे महाराष्ट्र से तो फिर आपको मराठी आनी ज़रूरी है, तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा। अब यहाँ से आप लोग स्टेट वाइज टोटल वैकेंसी देख सकते हैं। मैं आपको ओवरऑल टोटल वैकेंसी बस दिखाऊंगा। तो देखिए टोटल वैकेंसी यहाँ पर है स्टेट वाइज जो है वो 4915 है, और इसी में कुछ वैकेंसी है स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव के तहत। तो कुल मिला के ये जो वैकेंसी हो जाती है आपकी, तो वो हो जाती है 5000। तो टोटल 5000 पदों पर ये SBI Clerk का नोटिफिकेशन इस बार आउट हुआ है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है, आप लोगों के पास एक अच्छा मौका है, तो आप लोग इसकी तैयारी ज़रूर करिएगा और फॉर्म भी ज़रूर अप्लाई करिएगा। दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसके लिए आपको क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो जैसे कि जो लोग पुराने उनको तो पता ही होगा, लेकिन जो नए हैं उनको बता देता हूं कि SBI Clerk के लिए आपको ग्रेजुएशन होना कंपलसरी है। ग्रेजुएशन आप कोई भी चलेगा। अगर आपने बीएससी, बीए, बीसीए या फिर बीटेक या बी कुछ भी किया है, लेकिन आपने अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो आप लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। अब बात यहाँ ये पड़ती है कि ग्रेजुएशन आपका कब कंप्लीट होना चाहिए। तो देखिए, कोविड के वजह से बहुत सारे लोगों का फाइनल ईयर का एग्ज़ाम अभी नहीं हुआ है, तो उसको मद्देनज़र देखते हुए यहाँ पर ये है कि अगर 16 अगस्त 2021 तक में या 16 अगस्त 2021 के पहले पहले अगर आपका रिज़ल्ट आ जाता है या डिग्री आ जाती है तो आप लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका एग्ज़ाम हो चुका है, रिज़ल्ट अभी डिक्लेयर नहीं हुआ तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन 16 अगस्त 2021 के पहले आपको वो वहाँ दिखाना होगा। तो इस बात का आप लोग ख्याल रखिएगा। तो इसलिए अगर जो लोग फाइनल ईयर में भी हैं तो वो लोग भी अप्लाई अभी कर दीजिए। अगर आपका एग्ज़ाम हो गया है या मान लीजिए कि एक एक से दो महीने के अंदर अगर होने वाला है तो, और जो लोग कंप्लीट हैं वो तो भर ही सकते हैं। तो ग्रेजुएशन अगर आपका है तो आप लोग इसे अप्लाई ज़रूर करिएगा। उसके बाद अगर हम लोग इसमें बात कर लेते हैं इसके एज लिमिट के बारे में, तो देखिए इसका जो एज का क्राइटेरिया है सबसे पहले वो आपको काउंट होगा एक अप्रैल 2021 से, और यहाँ जो एज लिमिट रखी गई है वो रखी गई है 20 से 28 साल, यानी कि 20 से 28 साल के बीच में अगर आपकी एज लिमिट है तो आप लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। देखिए 2 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे के बाद का आपका जन्म होना चाहिए और 1 अप्रैल 2001 के पहले का जन्म आपका होना चाहिए। अब यहाँ एस सी, एस टी और ओ बी सी को यहाँ रिलैक्सेशन भी मिलेगा, जैसे एज में मिलता है तो एस सी, एस टी को 5 साल का और ओ बी सी को 3 साल का रिलैक्सेशन। तो दोस्तों अब बात करेंगे इसमें हम लोग सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में इसके। तो देखिए यहाँ जैसे कि पहले ही मैंने बताया, यहाँ दो फेज़ में आपका यहाँ सिलेक्शन होता है। पहले होता है प्रीलिम्स का एग्ज़ाम, दूसरा होता है मेंस का। उसके बाद सिर्फ आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एक छोटा सा मेडिकल टेस्ट आपका लिया जाएगा और तब आपकी यहाँ देन ज्वाइनिंग मिल जाएगी। तो देखिए यहाँ प्रीलिम्स में क्या होता है और मेंस में क्या होता है ये चलिए दिखा देता हूँ, थोड़ा जूम कर लेते हैं इसको। तो दोस्तों अब देखिए यहाँ जो आपका प्रीलिम्स का एग्ज़ाम होगा तो वहाँ आपको 100 मार्क्स का आपका एग्ज़ाम होगा, एक घंटे को आपको टाइम मिलेगा और तीन सेक्शन आपके आएंगे। तीन सेक्शन में इंग्लिश होगा आपका, मैथ होगा और रीजनिंग होगा। 30 क्वेश्चन इंग्लिश के, 35 यहाँ मैथ के और 35 रीजनिंग के, टोटल 100 क्वेश्चन होंगे और वही उनके मार्क्स भी हैं, 30 35 35, टोटल 100 मार्क्स। हाँ, यहाँ सेक्शनल कट ऑफ आपका नहीं होता है एसबीआई में, यहाँ पर आपका 20-20 मिनट का सेक्शनल टाइम होता है। तो इस हिसाब से आपका यहाँ एग्जाम होगा। वन बाई फोर की आपकी निगेटिव मार्किंग भी होने वाली है, तो इसका भी आप लोग ख्याल रखिएगा, तुक्का मार के बिल्कुल मत आइएगा। और जो लोग भी प्रीलिम्स एग्जाम में पास आउट होंगे उसके अप्रॉक्सीमेट टेन टाइम्स नंबर, जैसे कि पचास पाँच हज़ार वैकेंसी है तो पचास हज़ार लोगों को मेंस का एग्ज़ाम देने के लिए यहाँ बुलाया जाएगा। और मेंस के एग्ज़ाम में क्या होने वाला है, तो देखिए मेंस में आपको यहाँ जनरल अवेयरनेस या फाइनेंशियल अवेयरनेस आएगी, जो कि 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के होंगे, 35 मिनट का इंडिविजुअल टाइम मिलेगा आपको। जनरल इंग्लिश आएगी, 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के 35 मिनट का टाइम। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथ आएगा 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स का 45 मिनट, और यहाँ रीजनिंग और साथ में कंप्यूटर आएगा आपका 50 क्वेश्चन 60 मार्क्स के और 45 मिनट। इस प्रकार देखें तो 190 क्वेश्चन होंगे यहाँ पर 200 मार्क्स के और 2 घंटे 40 मिनट को आपको समय यहाँ पर मिलने वाला है। इसके लिए भी अगर बात करें तो यहाँ भी आपका वन बाई फोर की ही निगेटिव मार्किंग होने वाली है, तो यहाँ भी इसका भी आप लोग ख्याल रखिएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं इसके मेन पॉइंट पे, यानी कि जिसके लिए आप लोग इसका फॉर्म भरेंगे, यानी कि सैलरी। तो देखिए इसका पे स्केल बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि एसबीआई जो है वो आईबीपीएस के जो, जो भी बैंक होते हैं उनसे ज़्यादा आपको सैलरी यहाँ प्रोवाइड कराता है। तो देखिए यहाँ जो आपकी पे स्केल होगी तो शुरुआती पे स्को पे स्केल आप यहाँ अगर देखते हैं तो वो बेसिक पे आपका यहाँ पर होगा उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये का, जो कि इन हैंड होगा। उसके बाद यहाँ आपको दो एडवांस इंक्रीमेंट के साथ पैसा मिलता है, जो कि वो पैसा होता है आपका सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये के करीब। तो इस प्रकार अगर आपको इस, इसको काउंट करेंगे तो लगभग आप सैंतीस से अड़तीस हज़ार के रुपये के करीब आपका यहाँ पर पेमेंट होने वाला है SBI clerk का। उसके बाद जो अदर आपको यहाँ पर टीए डीए और हाउस रेंट अलाउंस और बाकी के जो मेडिकल फैसिलिटीज़ सारी चीज़ें मिलती है वो तो आपको मिलेगी। तो वैकेंसी बहुत अच्छी है, आप लोग अप्लाई ज़रूर करिएगा अगर आप एलिजिबल हैं तो, क्योंकि ये हर साल वैकेंसी आती है और अभी मान सकते हैं आप कि इस बार लास्ट है, क्योंकि अगले बार अगर सीईटी वगैरह लागू हो जाता है तो फिर उसके तहत ये एग्ज़ाम होंगे। उससे पहले ये आपके पास मानिए तो एक आखिरी मौका रहेगा, तो आप लोग इसे अप्लाई ज़रूर करिएगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि इसका फॉर्म भरने के लिए आपको फ़ीस कितनी लगेगी। तो देखिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए साढ़े सात सौ रुपये की फ़ीस है और वहीं एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पर कोई भी फ़ीस नहीं रखी गई है। तो इस प्रकार से आप लोग इसे देख सकते हैं। साथ में अप्लाई करने का पूरा यहाँ प्रोसेस बताया गया है, इनकी Official Website के बारे में भी यहाँ बताया गया है, तो वहाँ से जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दिया गया दिया हूँ Official Notification का भी और अप्लाई करने का भी, तो वहाँ से भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके एग्ज़ाम सेंटर के बारे में। तो देखिए एग्ज़ाम सेंटर सभी केंद्र शासित प्रदेश हो चाहे राज्य हो, सभी जगह यहाँ इनका एग्ज़ाम सेंटर दिया गया है। आप जिस भी स्टेट से आते हैं, जहाँ से भी आप फॉर्म भर रहे हैं, वहीं आपको उसी राज्य में आपको यहाँ पर दिया जाएगा इसका एग्ज़ाम सेंटर और वहाँ जाके आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। और साथ में एक चीज़ और है कि यहाँ बाद में आपका एग्ज़ाम सेंटर चेंज नहीं होगा, इसलिए पहले ही आप लोग ध्यान दे के भरिएगा जहाँ भी आपको सुविधा लगे, जहाँ आप जा सके, क्योंकि कोविड का दौर है तो उस हिसाब से उसको देखते हुए आप लोग सेंटर यहाँ पर चूज़ करिएगा। उसके बाद फॉर्म भरते समय क्या-क्या चीज़ें लगेंगी वो सब यहाँ पर दी हुई है कि फ़ोटोग्राफ कैसा लगेगा, कलर बैकग्राउंड क्या होना चाहिए, कितने केबी में होना चाहिए, कितने पिक्सल में होना चाहिए, सारी चीज़ें यहाँ पर दी हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड होंगे वो सारी चीज़ें के बारे में यहाँ दिया हुआ है। तो ये सब आप लोग देख लीजिएगा क्योंकि ये आप ही का काम है देखना इसे। तो जितनी ज़रूरी जानकारी थी इसके बारे में सब मैंने बता दी है। अगर अभी भी कोई डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया तो आप लोग लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे वीडियो को शेयर कीजिए, सभी दोस्तों तक पहुंचाइए और वीडियो को रेगुलरली देखा कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करिए, जिससे मैं आपको आगे आने वाले समय में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो प्रोवाइड करा पाऊँ। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट वैकेंसी की अपडेट लेकर या कोई नई न्यूज़ लेकर। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.